नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। Pre DElEd pre BEd परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे तो 29 अगस्त को उसकी परीक्षा होने वाली है। प्रथम पाली में प्री बीएड की परीक्षा होगी और द्वितीय पाली में प्री डीएलएड। ध्यान रखिए, प्री बीएड जो है 10 बजे से बारह बज के पंद्रह मिनट तक और प्री डीएलएड दो बजे से चार बज के पंद्रह मिनट तक संचालित होगी। प्रैक्टिस वीडियो सीरीज चल रहा है, 30 अंक के 30 प्रश्न शिक्षण अभिरुचि टॉपिक से पूछा जाता है। पार्ट 18 आपके सामने है, ऑलरेडी पार्ट 17 तक का वीडियो अपलोडेड है। साथ ही साथ अन्य टॉपिक जो pre DElEd pre BEd में पूछा जाता है अपलोडेड है। नहीं देखा तो इस तरह एक आई लिंक आता है, वहाँ उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए आज का प्रश्न शुरू करते हैं। आज का प्रश्न शुरू करने से पहले पिछला जो प्रश्न था, प्रश्न क्रमांक 255, उसका सही आंसर है ऑप्शन डी। आपने वीडियो नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए। आपके विचार से शिक्षा में हो रहे ह्रास को रोकने के लिए आवश्यक है विद्यालय में पुलिस की व्यवस्था की जाए, विद्यालय में खेल की समुचित व्यवस्था की जाए, छात्र छात्राओं में गृह कार्य के प्रति अभिभावक की जागरूकता, अध्यापकों द्वारा नियमित कक्षा शिक्षण। तो जो चार ऑप्शन दिया गया है, तो शिक्षा में हो रहे ह्रास को रोकने के लिए बोल रहा है, तो चारों ऑप्शन में जो ऑप्शन डी है सबसे उचित है। ठीक, तो सबसे उचित ऑप्शन डी है, इसलिए यही सही है और इसी में एक नंबर मिलेगा। अगला हमारा प्रश्न है, अध्यापकों के सुझाव के बावजूद कोई अपनी स्वच्छता का ध्यान नहीं रखता है तो अध्यापक को चाहिए कि वह छात्र को अर्थदंड दे, उसके अभिभावक को सूचित करे, कारण का पता करे, अन्य छात्रों के समक्ष उसे शर्मिंदा करे। तो यहाँ पे एक बात जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा ऑप्शन बिल्कुल चुनना ही नहीं है। कई ऑप्शन ऐसे रहते हैं जो आंसर के रूप में आप चुन ही नहीं सकते, तो ये तो आपको चुनना ही नहीं है, ठीक है, और ये भी नहीं, तो ये दो में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। तो दोनों में जो बेस्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, कारण का पता करेंगे। अभिभावक को सूचित भी आप कर सकते हैं, लेकिन दोनों में कोई एक चुनना है। देखिए ए और डी तो होगा नहीं, तो बी और सी में कोई एक है जिससे आपको एक नंबर मिलेगा, तो वो है option C. Option C right answer है। अगला हमारा आंसर प्रश्न है, छात्रों में बड़ों के प्रति आदर की भावना के विकास के लिए कक्षा में उपयुक्त उदाहरण देना चाहिए। अभिभावकों को यह जिम्मेदारी स्वीकार करनी चाहिए। आदर भाव के महत्व को बताना चाहिए। शिक्षक को स्वयं अपने से बड़ों के प्रति आदर प्रदर्शित करना चाहिए। तो इन सभी में जो सबसे उचित आंसर है उसको चुनना है, ठीक है। तो इसका सबसे उचित आंसर जो है वो है ऑप्शन डी, जिससे आपको एक नंबर मिल सकता है। ये भी सही है, उपयुक्त उदाहरण देना, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन यहाँ पे इस ऑप्शन को आप चुनेंगे तो एक नंबर मिलेगा। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे जहां चारों ऑप्शन अच्छे रहेंगे, सही रहेंगे, लेकिन कोई एक है जो सबसे बेस्ट है, यानी सबसे उचित है, जहां आपको एक नंबर मिलेगा। तो ठीक, अगला हमारा प्रश्न है, यदि आपके घरों घर वालों को आपका अध्यापिका बनना पसंद नहीं है तो आप अध्यापिका बनने का विचार छोड़ देंगी, घर वालों की कोई परवाह नहीं करेंगी, अध्यापन कार्य के पक्ष में दलील दलील देंगी, उनकी इच्छा अनुसार कोई दूसरा व्यवसाय चुनेंगी। ठीक है, यदि आप अध्यापिका या अध्यापक बनना पसंद नहीं है घर वालों को तो आप क्या करेंगी, यही पूछा गया है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन को देख के ऑप्शन सी ही सबसे सही है और इससे आपको एक नंबर मिलेगा। ठीक है, बाकी A B C A B D सही नहीं है, ऑप्शन सी ही सही है और सबसे उचित है। अगला हमारा प्रश्न है कि भय और दंड का प्रभाव बच्चों को अनुशासनहीन बना सकता है, इस कथन से आप पूर्ण सहमत हैं, आंशिक रूप से सहमत हैं, अनिश्चित हैं, पूर्ण असहमत हैं। ठीक है, आंशिक रूप से मतलब कुछ हद तक सहमत और कुछ हद तक असहमत, तो ये होता है आंशिक रूप से। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, आप भी नीचे कमेंट बॉक्स है वहाँ लिखिए, पहले नंबर डालिए 260, उसके बाद आपका ऑप्शन क्या है, ये इस तरह से प्रैक्टिस कीजिए ताकि अच्छे से आपको याद रहे। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन बी, आंशिक रूप से सहमत हैं, तो इससे एक नंबर मिल पाएगा। अगला प्रश्न है, कक्षा में शांत वातावरण तभी रह सकता है जब कठोर अनुशासन हो, अध्यापक और छात्रों में परस्पर सहयोग हो, केवल छात्रों का सहयोग हो, मनोरंजक कहानियाँ सुनाई जाएं। तो क्या लगता है राइट आंसर क्या होना चाहिए? ठीक है, 261 लिखकर अपना ऑप्शन नीचे लिखते जाइए ताकि प्रैक्टिस होता रहे। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अध्यापक और छात्रों में परस्पर सहयोग हो। अगला है, अध्यापक को अपनी जानकारी नवीनतम बनाने के लिए दैनिक समाचार पत्रों को नियमित पढ़ना चाहिए, शैक्षिक गोष्ठियों में भाग लेना चाहिए, विषय से संबंधित नवीन साहित्य का अध्ययन करना चाहिए, ये सभी। तो क्या लगता है राइट आंसर क्या है इसका? इसका जो राइट आंसर है वो है ये सभी, मतलब ऊपर के ए बी सी तीनों सही हैं, तो ऑप्शन डी ये सभी इसका सही आंसर होगा। अगर आपको कोई त्रुटि लगे तो कमेंट बॉक्स में निसंकोच लिखिए ताकि त्रुटि को सुधारा जा सके, कमेंट बॉक्स में क्लियर कर दिया जाए, इससे सभी को फायदा मिले। किसी अनुत्तीर्ण छात्र को उत्तीर्ण करने के लिए दबाव डाला जाए तो आप परिस्थितिवश छात्र को उत्तीर्ण कर देंगे, विद्यालय से अवकाश ले लेंगे, सहयोगियों से परामर्श कर कदम उठाएंगे, छात्र को किसी दशा में उत्तीर्ण नहीं करेंगे।
तो देखिए, वास्तविक ज़िंदगी में आप जो करें ना करें, लेकिन यहाँ पे वही ऑप्शन आपको चुनना है जिससे आपको एक नंबर मिल सकता है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन डी चुनेंगे तब आपको एक नंबर मिलेगा। अगर आपने सी चुना तो नहीं मिलेगा, बी चुना तो नहीं मिलेगा, ए चुना तो नहीं मिलेगा। आपको डी चुनने से ही एक नंबर मिलेगा। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं। उच्च बौद्धिक क्षमता के लोग अध्यापन में तभी जाते हैं जब वे दूसरा कोई व्यवसाय नहीं पाते हैं। शिक्षण, शिक्षक जैसा चुनौती भरा जीवन बिताना चाहते हैं, ट्यूशन द्वारा अधिक धन कमाना चाहते हैं, कम काम करना चाहते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है और रिलेट रिलेटेबल है। तो क्या लगता है राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर क्या है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन के आधार पे आपको बी चुनना है जिससे एक नंबर मिलेगा। हो सकता है आप इससे ट्यूशन के माध्यम से धन कमाना चाहते हैं, कम काम करना चाहते हैं, या ये ये भी सही हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन बी चुनने से ही एक नंबर मिल पाएगा। अगला है, आपके विचार से मूक बधिरों को शिक्षित किया जाना एक कठिन एवं चुनौतीपूर्ण कार्य है। प्रजातंत्र की स्वस्थ निशानी है, हमारी जिम्मेदारी नहीं है, व्यर्थ में धन की बर्बादी है। ऑप्शन सी और डी किसी भी हालत में नहीं चुनना है। उसको पढ़ के ही आप समझ सकते हैं कि ऐसे ऑप्शन राइट आंसर नहीं होते। मूक बधिर मतलब गूंगे और बहरे जो बोल नहीं सकते और सुन नहीं सकते। तो ए और बी में ही कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन यहाँ पे बी जो है सही आंसर है, प्रजातंत्र की स्वस्थ निशानी है। अगला प्रश्न है हमारा, बच्चों में अच्छा संस्कार डालने के लिए उन्हें कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाना चाहिए, अच्छा वातावरण प्रदान करना चाहिए, स्नेहमय व्यवहार देना चाहिए, यदा कदा दंड भी देना चाहिए। तो देखिए ऑप्शन डी भी एक हद तक ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन इन चारों में कोई एक ही है जिससे आपको एक नंबर मिलेगा। तो वो कौन सा ऑप्शन होना चाहिए? ऑप्शन बी, अच्छा वातावरण प्रदान करना चाहिए। इसको चुनेंगे तब आपको एक नंबर मिल पाएगा। दोस्तों इस तरह के प्रश्न आएंगे जिसमें चारों के चारों सही होंगे, लेकिन कोई एक है जो सबसे उचित आंसर है, उसे ही चुनना है और उसी से एक नंबर मिल पाएगा। विकलांगों की शिक्षा भी सामान्य बच्चों के साथ होनी चाहिए क्योंकि वे सहानुभूति के पात्र हैं, वे किस्मत के मारे हैं, उनके लिए अलग व्यवस्था संभव नहीं हो सकती, उनमें सामान्य जीवन जीने का साहस आता है। तो बताइए इसका आंसर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखिए। ऑप्शन पढ़ के आप खुद समझ सकते हैं कि क्या आंसर देने से आपको एक नंबर मिलेगा। आप ये बी चुन नहीं सकते, सी भी नहीं चुन सकते, ए और डी में कोई एक ही लगेगा आपको। तो सबसे बेस्ट है ए और डी में डी, उनमें सामान्य जीवन जीने का साहस आता है, इसको चुनने से एक नंबर मिल जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि आपकी दृष्टि में छात्रों का अधिकतम विकास होगा शारीरिक परिश्रम द्वारा, मानसिक कार्यों द्वारा, अच्छे साहित्य द्वारा, सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा। क्या लगता है राइट आंसर क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, मानसिक कार्यों द्वारा। एक बार प्रश्न और देख लीजिए, आपकी दृष्टि में छात्रों का अधिकतम विकास तो मानसिक कार्यों द्वारा ही होगा अधिकतम विकास।
ठीक है, ठीक है, परिश्रम भी ठीक है, अच्छे साहित्य द्वारा भी ठीक है, सांस्कृतिक गतिविधि भी ठीक है, लेकिन ये चार ही ऑप्शन है और कोई एक ही चुनना है जिससे एक नंबर मिलेगा, तो ऑप्शन बी ही सबसे उचित है और सबसे बेस्ट आंसर है। अगला हमारा प्रश्न है, नारी स्वतंत्रता का अर्थ है नारी संगठनों को संगठनों को महत्व देना, स्त्रियों को घर के दायित्व दायित्व से मुक्त करना, स्त्रियों को अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार कार्य करने की आज़ादी देना, स्त्रियों को अधिक सरकारी नौकरियां नौकरियों में स्थान देना। क्या लगता है सही आंसर क्या है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, स्त्रियों को अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार कार्य करने की आज़ादी देना। ऑप्शन पढ़कर आप समझ सकते हैं कि ऑप्शन सी ही इसका आंसर होगा और कोई आंसर नहीं हो सकता कोई ऑप्शन। अध्यापक कार्य में या शिक्षण कार्य में एक अध्यापक को तब अधिक परेशानी होती है जब कक्षा में छात्रों की संख्या बहुत अधिक हो, विद्यालय उसके घर से दूर हो, कक्षा के अधिकांश छात्र गरीब परिवार के हों, अभिभावकों का सहयोग ना मिले। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, शिक्षण अभिरुचि में इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। क्या लगता है आपको इसका आंसर? आप कमेंट बॉक्स में लिखिए 270, उसके बाद आपका ऑप्शन ए, बी, सी या डी जो भी है। साथ ही साथ आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो लाल कलर का SUBSCRIBE बटन दबाकर चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, फिर बेल आइकन दिखता है उसे दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक, फेसबुक पेज का लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक और YouTube का लिंक मिल जाएगा ताकि आप वहां ज्वाइन हो सकें और फ्री पीडीएफ आप प्राप्त कर सकें। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।